जैसा कि आप सबको पता है, हमारे देश में आज भी लड़कियों को बोझ समझा जाता है, लेकिन आप सब जानते हैं कि आज के समय में लड़कियां किसी कार्य में पीछे नहीं है, चाहे वो प्राइवेट सेक्टर हो, गवर्नमेंट सेक्टर हो या फिर बिजनेसेस या फिर एजुकेशन हो, सभी में हर जगह अव्वल हैं लड़कियां। एक्चुअली लोग लड़कियों को इसलिए बोझ समझते हैं कि उनकी एजुकेशंस में और उसकी जो मैरिज है उस पर बहुत ज़्यादा पैसा खर्च होता है। इसी समस्या को हल करने के लिए सरकार ने sukanya yojana समृद्धि की शुरुआत यहाँ पे की। यह सुकन्या समृद्धि योजना अगर बात करें तो 250 रुपये से लेके आप लोग 1,50,000 रुपये यानी कि 1,50,000 रुपये आप प्रति वर्ष जमा करवा सकते हैं। अगर इसके फ़ायदे की बात करूं तो इसके काफ़ी सारे फ़ायदे भी हैं आपको। तो चलिए, जिस प्रकार से आप लोग देख पा रहे हैं इसमें आप अगर मैं बात करूं, इसमें आप लोग 250 रुपये से लेके 1,50,000 रुपये प्रति वर्ष इसमें जमा करवा सकते हैं, जिससे आपको टोटल अमाउंट्स पर एक बड़ा मैच्योरिटी अमाउंट्स भी मिल जाता है। इस अमाउंट्स को आप अपनी लड़की की शादी या फिर उसकी हायर एजुकेशन पे खर्च भी कर सकते हैं। अगर मैं बात करूं इस स्कीम्स के फ़ायदे की तो मुख्य रूप से इसके दो फ़ायदे यहाँ पे रहने वाले हैं। अगर पहले फ़ायदे की तरफ मैं आपको बात करूं तो हम इसमें सबसे ज़्यादा ब्याज यानी कि इंटरेस्ट आपको सबसे ज़्यादा इसमें मिलते हैं इस स्कीम के थ्रू बाकी स्कीम्स के कंपैरिजन में। ये ब्याज जो है आपका मुख्य रूप से बैंक्स के अकाउंट, एफडी, पोस्ट ऑफिस या किसी अन्य स्कीम से कहीं ज़्यादा है। अगर मैं बात करूं ब्याज की तो इसमें लगभग 8.5% आपको अन्य स्कीम की तुलना में मिल जाता है। बाकी किसी स्कीम्स में इतना हाई इंटरेस्ट आपको नहीं मिल पाता। अगर मैं 2016 और 17 की बात करूं तो इसमें 9.1 इंटरेस्ट भी यहाँ पे दिया गया है। दूसरे फायदे की तरफ मैं अगर बात करूं तो दूसरा फायदा हमको इसमें जो राशि आप जमा करते हैं इसमें किसी प्रकार का टैक्स यानी कि आप लोग टैक्स में छूट पा सकते हैं, किसी प्रकार का टैक्स आपको पे नहीं करना पड़ता। अगर मैं अन्य स्कीम्स की तुलना करूं तो RD, FD या फिर अनेक प्रकार के अकाउंट्स हैं, उस पर सभी पे आपको टैक्स देना पड़ता है। अगर आपकी 10,000 से ज़्यादा पेमेंट है तो आपको टैक्स भी यहाँ पे देना पड़ता है अन्य section 80C of income tax act के तहत। तो आज इस वीडियोस में हम बात करेंगे कि सुकन्या समृद्धि योजना के फायदे कौन ले सकते हैं। अगर मैं बात करूं इसके तहत आप अकाउंट्स कैसे ओपन करवा सकते हैं, तो इसमें पैसा कैसे डालेंगे, सभी अपन बात करेंगे इस वीडियोस में। अगर मैं पहले बात करूं तो अकाउंट्स ओपन करवाने की, तो पहले हम बात करेंगे स्कीम्स का फायदा कौन ले सकता है। तो मैं आपको बता दूं, अगर आपके परिवार में या फिर आपके कोई लड़की है और उसकी उम्र 10 साल से छोटी है तो आप इस अकाउंट्स को ओपन ईजिली करवा सकते हैं। अधिकतम एक लड़की का अकाउंट एक ही यहाँ पे आप लोग खोल सकते हैं। दूसरी बात करूं तो और अधिकतम दो लड़की अगर आपके हैं तो दो अकाउंट ही आप यहाँ पे ओपन कर सकते हैं। अगर मैं आपको कहूं दूसरी लड़की के साथ में अगर आपके जुड़वा लड़की है तो फिर आप लोग तीन अकाउंट्स भी यहाँ पे ओपन करवा सकते हैं इजीली। ध्यान रहे कि आप इंडियन सिटीजन्स होने चाहिए। अगर आपकी लड़की NRI है तो आप इस स्कीम का फायदा नहीं उठा सकते।
आगे बात करते हैं तो इसके तहत हम खाता कैसे खुलवाएं, किस प्रकार से अकाउंट्स को ओपन करवा सकते हैं। अकाउंट ओपन करवाने के लिए आप किसी भी आसपास के बैंक्स या फिर पोस्ट ऑफिस में जाके अकाउंट्स को ओपन करवा सकते हैं इजीली। इसके लिए आपको नियरेस्ट बैंक या पोस्ट ऑफिस जाना होगा। बैंक या पोस्ट ऑफिस में जाके आप सुकन्या समृद्धि का एक एप्लीकेशन फॉर्म लेंगे और उस फॉर्म को ईजिली आप लोग फिलअप कर देंगे। फिलअप करने के बाद में अपनी बिटिया का एक फोटोज एप्लीकेशन फॉर्म पे आप लोग स्टेप कर देंगे, यानी लगा देंगे, और कुछ डॉक्यूमेंट्स भी इसके साथ में आपको लगाने होंगे। अगर मैं उन डॉक्यूमेंट्स की बात करूं तो बिटिया का बर्थ सर्टिफिकेट होना चाहिए, फादर मदर दोनों में से किसी एक का आईडी प्रूफ होना चाहिए और एक एड्रेस प्रूफ आपका होना चाहिए। इसके लिए आप वोटर आईडी आप यूज़ कर सकते हो या डिफरेंट टाइप की जो पैन कार्ड, ये सभी। एप्लीकेशन फॉर्म को फिलअप करने के बाद में आप डॉक्यूमेंट्स को अटैच करके बैंक से या फिर पोस्ट ऑफिस में जमा करवा देंगे और उसके साथ ही आपको 250 रुपीज़ भी आपको अकाउंट ओपन करवाने के साथ ही आपको जमा करवाने होंगे। अब हम बात करेंगे अकाउंट्स में पैसे किस प्रकार से आप जमा करवाएंगे, कितने रुपए जमा करवाएंगे अकाउंट्स में, सभी बात करेंगे। तो अगर मैं बात करूं पैसे की, कितने रुपए किस प्रकार से आप लोग अमाउंट जमा करवा सकते हैं। पैसे आप किसी भी तरीके से जमा करवा सकते हैं। मैं बात करूं कैश, चेक या फिर आप डिमांड ड्राफ्ट से भी आप लोग जमा करवा सकते हैं। हाँ, अगर आपका बैंक या फिर पोस्ट ऑफिस आपका ई ट्रांसफर की सुविधा आपको देता है तो आप लोग ई ट्रांसफर के द्वारा भी पैसे या फिर अमाउंट जमा करवा सकते हैं अपने अकाउंट्स में। आप अपने इस अकाउंट्स में कम से कम एक साल में 250 रुपये से लेके 1,50,000 रुपये तक जमा करवा सकते हैं, यानी कि 1,50,000 रुपये तक आप लोग अधिकतम जमा करवा सकते हैं। अगर आप 250 रुपये भी जमा नहीं करवा पाते तो 50 रुपये की पेनल्टी समेत आपको 300 रुपये जमा करवाने पड़ेंगे अकाउंट्स को चालू रखने के लिए, अन्यथा आपका अकाउंट जो है डीएक्टिवेट यानी कि आपका अकाउंट्स बंद कर दिया जाएगा और इस स्कीम्स का आप लोग फायदा नहीं उठा पाएंगे। और आपको बता दूं, आपके सुकन्या समृद्धि योजना वाला जो अकाउंट्स आपने खोला है उसके ऊपर आपको 8.5 का ब्याज भी नहीं मिलेगा और उस अकाउंट्स को सेविंग अकाउंट्स की तर्ज पे बैंक के द्वारा या फिर पोस्ट ऑफिस के द्वारा कर दिया जाएगा। हाँ, अगर आप दोबारा पेनल्टी भरकर फिर से शुरू करना चाहते हैं इस अकाउंट्स को तो आप लोग इजीली बैंक्स में जाके या फिर पोस्ट ऑफिस जाके आप कर सकते हैं। आप अकाउंट्स को आसानी से ओपन भी करवा सकते हैं। इसके लिए आपको जहां और इस अकाउंट्स को आप इजीली ट्रांसफर भी करवा सकते हैं। जिस जगह आप रह रहे हैं वहां का आईडी प्रूफ लगा के आप लोग ट्रांसफर करवा सकते हैं। अब बात करेंगे अकाउंट्स के मैच्योर कब या मैच्योर हो जाएगा, यानी कब ये अकाउंट्स कंप्लीट हो जाएगा। जिस दिन आप सुकन्या समृद्धि अकाउंट्स ओपन करवाते हैं उस दिनांक से लेके 21 वर्ष तक अकाउंट्स मैच्योर हो जाता है, यानी अगले 21 साल तक आपका अकाउंट जो है वो मैच्योर हो जाएगा, कंप्लीट हो जाएगा। मैच्योर होने के बाद में कोई भी ब्याज आपको दे नहीं होगा और अमाउंट्स निकालकर अकाउंट्स को आप लोग क्लोज कर सकते हैं। और हाँ, अगर आपकी लड़की उम्र आपकी लड़की की उम्र जो है 18 साल या फिर उसकी शादी आप करना चाहते हैं तो अकाउंट से पैसा निकाल के आप अकाउंट को क्लोज भी कर सकते हैं। इसके लिए आपको यहाँ पे सुविधा दी गई है, 18 साल में आप पैसा निकलवा सकते हैं। इसमें आप हायर एजुकेशन के लिए पैसा भी निकाल सकते हैं, परंतु लड़की की उम्र यहाँ पे 18 वर्ष होनी चाहिए। जब आप हायर एजुकेशन के लिए अगर पैसा निकालना चाहते हो, आपकी लड़की की इनकम जो है, सॉरी एज जो है वो आपका 18 ईयर होना चाहिए और उसका 50% अमाउंट आप लोग निकाल सकते हैं हायर एजुकेशन के लिए। अगर कारणवश आपकी लड़की 18 साल से पहले मृत्यु हो जाती है या फिर आपकी लड़की जो है NRI हो जाती है, तो उसके लिए जो कंडीशंस हैं बैंक या फिर आपका पोस्ट ऑफिस के द्वारा आपको अकाउंट्स को क्लोज करना पड़ता है। आपके अकाउंट्स को जो है आप लोग क्लोज करेंगे और इस कंडीशंस में लड़की की डेथ होने पर आपको लड़की का डेथ ऑफ सर्टिफिकेट उसके माता पिता के द्वारा लगाना होगा, जिससे आपको पूरा अमाउंट जो है आपको मिल जाएगा और आपके अकाउंट्स को यहाँ पे क्लोज कर दिया जाएगा बैंक या फिर आपके पोस्ट ऑफिस के। तो यहाँ पे इस स्कीम्स के अमाउंट की बात करें जो आप लोग जमा करवाने वाले हैं, अगर हम बात करूँ इंटरेस्ट रेट की तो 8.5 आपको इस स्कीम्स के तहत मिलने वाला है सुकन्या समृद्धि योजना के तहत। तो अपन बात करेंगे 0 ईयर्स में आप लोगों ने जैसे मान लो 30,000 यानी 30,000 रुपये जमा करवाए और स्टार्टिंग ईयर्स का बैलेंस आपका 30,000 रुपये, इसके ऊपर आपका 8.5 के हिसाब से इंटरेस्ट जो है 2,550 रुपये इंटरेस्ट हो जाता है। इस प्रकार से आपका एंड ऑफ ईयर यानी आपके उस साल में 32,550 रुपये जमा हो जाते हैं। ये आपका इंटरेस्ट ऐड करके है। इसी प्रकार से अगर आपने सेकंड ईयर्स में यानी 1 ईयर्स के बाद जो 0 ईयर्स के बाद में आपने 1 ईयर में भी 30,000 रुपये जमा करवाए तो इस हिसाब से आपका स्टार्ट ऑफ ईयर अगर आपको टोटल जोड़ दे इसे 32,500 रुपये, तो यहाँ पे अमाउंट आपका हो जाता है 62,550 रुपये और आपको इंटरेस्ट रेट यहाँ पे मिल जाता है 5,317। तो इस हिसाब से आपका अमाउंट जो हो जाता है वो 67,867 रुपये हो जाता है। तो इसी प्रकार आप लोग देख सकते हैं आपका ये 14 ईयर, तो इस हिसाब से आपका अमाउंट जो है वो पर एनम आप लोग जोड़ें तो आप लोग यहाँ पे 14 साल तक यहाँ पे 4,50,000 रुपये डिपॉजिट कर चुके होंगे। और स्टार्टिंग ऑफ ईयर का बैलेंस अगर बात करें तो कुछ इस प्रकार से आप लोग देख सकते हो मेन स्क्रीन के कैलकुलेटर पे। और यहाँ पे इंटरेस्ट रेट आपको यहाँ पे मिल जाता है 1,17,453 रुपये इंटरेस्ट आपको मिल जाता है उस अमाउंट्स पे। 30,000 के हिसाब से आप लोगों ने 14 साल तक आपने जमा करवाए हैं और उस पर 8.5 इंटरेस्ट लग के आपको लगभग यहाँ पे, तो इस प्रकार से 8.5 इंटरेस्ट ऐड करके आपका टोटल अमाउंट हो जाता है 14,99,254 रुपया। आपको जब इस स्कीम्स को बंद करवाते हो 21 साल में तो आपको इतना पैसा आपके रिफंड हो जाता है और आपको अकाउंट्स को बंद कर देते हैं। ये अमाउंट जो है वो 30,000 के हिसाब से मैंने बताया। अगर आप लोग एक साल में 30,000 से ज़्यादा अमाउंट यहाँ पे जमा करवाना चाहते हैं, यानी 60,000, 70,000 या फिर 1 लाख रुपये जमा करवाना चाहते हैं, तो उसके ऊपर 8.5 इंटरेस्ट के हिसाब से आपका टोटल अमाउंट जो है वो कुछ और बनेगा। तो ये मैंने एग्जांपल दिया है 30,000 का। तो मैं आशा करता हूँ आपको वीडियो काफ़ी अच्छा लग रहा है। और यहाँ पे आप लोग अमाउंट 30,000 से कम भी जमा करवा सकते हैं। कम से कम 250 रुपये आपको जमा करवाने हैं, यानी कि 1,000 रुपये, 2,000 रुपये भी यहाँ पे जमा करवा सकते हैं। तो ये अपने पास में कंप्लीट या तो मैं आपसे कहना चाहूँगा कि अगर आपके घर में कोई बेटियाँ है तो और उसकी उम्र जो है 10 साल से छोटी है तो आपके लिए ये स्कीम जो है काफ़ी अच्छी रहने वाली है। और इस स्कीम्स का फ़ायदा उठाने के लिए आपको आपके घर में लड़की का होना अति आवश्यक है। तो ये अपने पास में वीडियोस था जो मैंने इस वीडियोस के सहायता से मैंने सुकन्या समृद्धि योजना को आपको डिटेल से समझाया। मैं आशा करता हूँ आपको वीडियो काफ़ी अच्छा लगा होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए और आपके फ्रेंड्स में इसको शेयर भी कीजिए। और आपके मन में किसी प्रकार का कन्फ्यूजन या फिर क्वेरीज है तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए और मुझसे आप पूछ भी सकते हैं। तो ये आज की डिस्कस थी जो मैंने आपको स्कीम्स के बारे में बताया, जो काफ़ी अच्छी स्कीम्स आपके लिए रहने वाली है अगर आपके घर में बिटिया है तो, और उसकी उम्र 10 साल से छोटी होनी चाहिए। काफ़ी अच्छी स्कीम्स हैं। तो अब मैं इजाज़त चाहूँगा आपसे, तो नेक्स्ट डिस्कस में अपन मिलते हैं नेक्स्ट स्कीम्स के साथ में। Thank you, धन्यवाद।